तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आ गया हूँ एक नए वीडियो के साथ जिसमें हम फिर से बहुत सारी बातें करेंगे 1945 airforce game से रिलेटेड। लेकिन मैं खुश नहीं हूँ। क्यों कि नहीं खुश हूँ उसकी वजह यह है कि मैं इतने वीडियो अपलोड कर चुका हूँ 1945 airforce game से रिलेटेड, लेकिन आप लोगों का सपोर्ट पूरी तरीके से नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि आप लोग मुझसे जो भी क्वेश्चन पूछें मैं उसका आंसर दूँ और जो भी जानकारी मेरे पास है वो मैं आपसे शेयर करूं, ताकि आप भी जब 1945 airforce game को खेलें तो आपको भी कोई दिक्कत ना आए। लेकिन जैसे जैसे मैं वीडियो अपलोड करता जा रहा हूं, मैं देख रहा हूं कि आप लोग ना वीडियो को पूरा देख रहे हैं, ठीक है, सब्सक्राइब भी बहुत कम लोग कर रहे हैं और लाइक भी बहुत कम आते हैं, कमेंट भी कम ही आते हैं। ठीक है, मैं आपसे लोगों से कई बार कह चुका हूं कि जब भी आप वीडियो को देखिए तो कम से कम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि हाँ कमेंट अच्छी, वो वीडियो अच्छी थी, नहीं अच्छी थी, कोई आपकी क्वेरी है तो आप पूछना चाहें तो वही पूछ सकते हैं। और जो भी दोस्त आपके 1945 airforce games को खेलते हैं उनको शेयर कर दें और सब्सक्राइब करवाने की कोशिश करें कि चैनल जो है वो ग्रो करे। ठीक है, अभी जैसे मैं कोई वीडियो डालता हूँ तो उसमें बेसिकली क्या रहता है कि मैं 18-18, 20-20 मिनट, आधे आधे घंटे की वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। जितनी जानकारी मैं आपको दे सकूँ उतनी दूँ, ठीक है। लेकिन फिर भी वही है कि ऐसा लग रहा है कि कहीं कुछ कमी है, शायद मेरे वीडियो में रह जा रही है या कन्वर्सेशन जो हो रहा है हमारे आपके बीच में उसमें दिक्कत हो रही है। ठीक है, कम्युनिकेशन में दिक्कत हो रही है, कुछ तो दिक्कत है कहीं पर जिसकी वजह से जो मिलना चाहिए सपोर्ट वो नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, तो अगर आप लोगों को लगता है कि हाँ यहाँ पे ये कमी है या वीडियो में ये कमी है या कोई ऐसी बात है, तो आप लोग उसको शेयर कर सकते हैं, बता सकते हैं कि हाँ यहाँ पर ये दिक्कत है इसलिए ऐसा हो रहा है। ठीक है, नहीं तो मैं आप लोगों से तो हमेशा हर बार यही कहता हूँ, बार बार कहता हूँ कि वीडियो को पूरा देखा करिए, लाइक सब्सक्राइब और शेयर भी कर दिया करिए। कोई आपके जान में, दोस्त में, घर में, फैमिली मेम्बर में कोई भी ऐसा है जो 1945 airforce games को खेलता है तो उसके पास वो वीडियो शेयर करिए ताकि वो भी इस वीडियो को देखे और उसको भी जो भी जानकारी चाहिए वो मिल सके। ठीक है, जेम्स कैसे मिलते हैं मैं ये भी आपको कई बार बता चुका हूँ। ठीक है, कहाँ कहाँ से मिल सकते हैं ये भी बता चुका हूँ और कितने मिल सकते हैं वीक में, मंथ में, ये भी बता चुका हूँ। ठीक है, equipment से रिलेटेड भी सारी जानकारी मैं आपको दे चुका हूँ कि equipment को कैसे यूज़ करना है, कहाँ से मिलेगा, कैसे आप अपग्रेड करेंगे। ठीक है, merge कैसे करेंगे वो भी बता चुका हूँ कि merge कैसे होंगे और अपग्रेड कैसे होंगे ये भी बता चुका हूँ। ठीक है, अब रही बात कि एयरक्राफ्ट, विंगमैन और डिवाइस को पावरफुल कैसे बनाएं, तो उसके बारे में भी मैं कई बार कई वीडियोस में बता चुका हूँ। आप लोग सर्च करते होंगे तो मेरा चैनल भी आता ही होगा आपके सामने। ठीक है, क्योंकि मैं रेगुलर बेसिस पे आपके लिए वीडियोस लाता ही हूँ, ठीक है। एक दो दिन का गैप हो गया तब भी मैं ले ही आता हूँ। कोई नया इवेंट आया तब भी मैं उससे रिलेटेड आपके पास कोई ना कोई जानकारी लेकर आ ही जाता हूँ कि इस इवेंट को इस तरीके से खेलना है, इसमें ये रिवॉर्ड मिलेंगे और इससे आप ये बेनिफिट्स ले सकते हैं। मॉड्यूल्स के बारे में भी बता चुका हूँ कि मॉड्यूल्स के यूजेस कैसे होंगे, गोल्ड कॉइन का यूज़ क्या है, रेंच कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ कहाँ पे रेंच, जेम्स, गोल्ड कॉइन्स, ये सब आप यूज़ कर सकते हैं। कैसे आप नए एयरक्राफ्ट को परचेज़ करें या इवेंट में उसे खोलें जिससे आपको आगे उसको merge करने में आसानी हो, ये भी मैं कई बार कई वीडियोस में बता चुका हूँ। मैं फिर से आप लोगों से ये कह रहा हूँ कि आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूला करिए, ठीक है। और सपोर्ट पूरा कीजिए। जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं उनको मैं देख रहा हूँ, जिनके कमेंट रेगुलर बेसिस पे मेरे पास आते हैं उनको वो भी मेरे मतलब जब आप रेगुलर बेसिस पे करेंगे तो जाहिर सी बात है कि मेरे नज़रों के सामने आएंगे तो मुझे आपका बारे में पता रहेगा कि ये मेरे जो हैं परमानेंट फ़िलहाल बने हुए हैं, ये बहुत वीडियो को वॉच कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल क्या है कि वीडियो देख तो बहुत सारे लोग रहे हैं पर सब्सक्राइबर नहीं बढ़ पा रहे हैं। तो आप लोग वीडियो को अगर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लिया करिए, ठीक है। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे कि कोई भी नई वीडियो मैं डालूँ तो उससे नोटिफिकेशन आपके पास जाए और आप वीडियो को पूरा देखें, ठीक है। तो आते हैं फिर से अपने टॉपिक पे। तो thanks giving में चिकन इन्वेडर के बारे में मैं आपको बता चुका था कि इसमें कैसे इसको प्ले करना है, वीडियो मैंने बनाई थी, ठीक है। 11 डेज़ लेफ्ट है, ये टाइम टेकन वाला है तो इसमें समय लगेगा आपको। तो इसके बाद में आप इस बात का ध्यान दे सकते हैं कि कैसे इसको खेलें कि जिससे यहाँ पे जो रिवॉर्ड्स मिलने हैं वो आपको मिल सकें, ठीक है। इसमें बहुत सारे रिवॉर्ड्स हैं, जेम्स हैं, बैटरी पावर है। बैटरी पावर के बारे में बता चुका हूँ कि कैसे आप बैटरी पावर का यूज़ कर सकते हैं जिससे एयरक्राफ्ट का इंजन जो है वो अपग्रेड होगा और वो आपको सपोर्ट करेगा आपके अपोनेंट के खिलाफ, ठीक है, जिससे आप उसको बीट कर पाएंगे। अब जैसे एक कमेंट आया था मेरे पास कि उन्होंने कहा कि मेरे पास जो कस्टम गियर है वो ब्रॉन्ज लेवल का है और फुली अपग्रेडेड है। दूसरा, उनका एयरक्राफ्ट जो है वो भी टायर 1 में फुली अपग्रेडेड है, फिर भी वो बीट नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए, आपका एयरक्राफ्ट फुली अपग्रेडेड है, कस्टम गियर भी फुली अपग्रेडेड है, तो आपको अपने गेम पे थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है कि आप जो भी मिशन खेल रहे हैं उसमें बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है। जैसे एलिमिनेट में क्या है, एलिमिनेट में होता है कि कौन सबसे ज़्यादा पॉइंट्स बनाता है, जिससे अगर आपका अपोनेंट पॉइंट ज़्यादा बना रहा है तो जाहिर सी बात है वो आपको बीट कर देगा, ठीक है। आपको बूस्ट का यूज़ कैसे करना है, आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि बूस्ट कब यूज़ करना है जिससे आपको फ़ायदा मिले आपके गेमिंग में, जो गेमिंग एक्सपीरियंस है उसमें आपको फ़ायदा मिले। बेसिकली क्या है कि स्किल्स की भी ज़रूरत है इसमें। अगर आप एलिमिनेट मिशन या लास्ट लास्ट स्टैंड या यूनाइटेड we stand, आप कोई भी तीनों में से खेल रहे हैं। अब जैसे बात करते हैं लास्ट स्टैंड की, तो लास्ट स्टैंड में बेसिकली क्या होता है कि इसमें आपको आखिरी तक जिसका एयरक्राफ्ट टिका रहेगा गेम में वो जीतता है, ठीक है। यूनाइटेड we stand में क्या होता है कि उसमें भी पॉइंट रिलेटेड है, आपके साथ एक पार्टनर रहेगा, सामने दो अपोनेंट रहेंगे, जिसके पॉइंट ज़्यादा होंगे वो जीत जाएगा, ठीक है। तो इसमें बेसिकली क्या है कि बूस्ट सिस्टम जो है एयरक्राफ्ट विंगमैन और डिवाइस का, उस पर आपको फोकस करने की ज़रूरत है कि आप उसको कितने अच्छे तरीके से यूज़ कर पा रहे हैं, ठीक है। तो बेसिक सी चीज़ क्या है कि आपको अपने एयरक्राफ्ट विंगमैन और डिवाइस को अपग्रेड करना है, कस्टम गियर को अपग्रेड करना है, पावरफुल बनाना है और थोड़े स्किल का भी आपको यूज़ करना है, दिमाग लगाना है कि कहाँ पे कब हमें बूस्ट का यूज़ करना पड़ेगा या करना चाहिए, ठीक है। copilot इवेंट के बारे में बता चुका था, एक कमेंट आया था कि copilot इवेंट में उन्हें मास्टरी प्रोग्राम अभी भी समझ में नहीं आया है, ठीक है, मास्टरी प्रोग्राम, ठीक है, ये है। इसमें मैं आपको बता चुका था कि यहाँ पे बेसिकली आपको क्या करना है कि you need to roll the specialize set for this pilot first. तो कोई pilot ऐसे हैं जिनके लिए आपको स्पेशलाइज सेट को रोल करना पड़ेगा, तभी आप उसको यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। जिसके पास ज़्यादा copilot है वो इसमें यूज़ करेंगे तो उनको इसके बारे में पता चल जाएगा, ठीक है। training शॉप है, इसमें बेसिकली मैंने अभी डिवाइस पे ही खुला है मेरा, क्योंकि मैं अभी इसको ज़्यादा खेला नहीं हूँ, तो इसलिए इसमें मेरा डिवाइस का ही catalogue ओपन हुआ है। तो इसके बारे में भी आपको जानना पड़ेगा कि इसमें विंगमैन, एयरक्राफ्ट और डिवाइस के catalogue ओपन होंगे, चौथा ओपन होगा बैटलशिप का, ठीक है। तो इस बात का आपको इसमें ध्यान देना है। टायर 3 टूर्नामेंट स्टार्ट हो गया है, जिसके पास भी टायर 3 एयरक्राफ्ट है वो इसको बेसिकली प्ले कर सकता है और यहाँ पर रिवॉर्ड्स को पा सकता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर रिवॉर्ड्स अच्छे अच्छे हैं, 150 है जेम्स, ठीक है। मैं बेसिकली जो टूर्नामेंट होता है उसको मेरा खेलने का पहला मकसद होता है कि मैं वहाँ पे कितने ज़्यादा जेम्स ले पाता हूँ, क्योंकि आफ्टर ऑल जेम्स की रिक्वायरमेंट सबसे ज़्यादा है, ठीक है। क्योंकि हमका मुझे एयरक्राफ्ट परचेज़ करना है, मुझे विंगमैन परचेज़ करना है, मुझे डिवाइस परचेज़ करना है, तो मुझे जेम्स की ज़रूरत पड़ेगी। मुझे merge करना है तब भी मुझे जेम्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप एयरक्राफ्ट विंगमैन और डिवाइस को परचेज़ करने के लिए जाएँ तो ऐसे एयरक्राफ्ट विंगमैन और डिवाइस को परचेज़ करें जो आप आसानी से दूसरे के साथ merge कर पाएँ, क्योंकि सारे एयरक्राफ्ट सारे एयरक्राफ्ट से merge नहीं होते हैं, कुछ स्पेसिफिक एयरक्राफ्ट हैं जो एक दूसरे से merge होते हैं। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, आपको रैंडमली कोई भी एयरक्राफ्ट विंगमैन और डिवाइस को परचेज़ नहीं करना है, तभी आप अच्छे से इसको यूज़ कर पाएंगे और खेल पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली मेरे पास दो हैं तो मैं इनको चूज़ कर सकता हूँ, आप भी चूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अगर आपके पास है तो। Thanks giving tournament जो है या इवेंट कह सकते हैं, वो 2 दिन में स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो इसमें बेसिकली हमें रिवॉर्ड्स मिलेंगे जो आपके एयरक्राफ्ट विंगमैन और डिवाइस को अपग्रेड करने में आपकी मदद करेंगे। ठीक है, मैंने ये भी बताया था कि अगर आप स्पेशल इवेंट को खेल रहे हैं और मान लेते हैं कि 14 डेज़ में से 13 डेज़ हो चुके हैं और आपके पास अभी 45,000 ही मेडल्स इकट्ठे हो पाए हैं, तो आप बेसिकली क्या कर सकते हैं, आप जेम्स की मदद से कंटेनर को ओपन कर सकते हैं, चाहे वो डिवाइस का हो, चाहे विंगमैन का हो, चाहे एयरक्राफ्ट का हो। ठीक है, तो वहाँ से क्या होता है कि आप जब एक फ्री कंटेनर या कोई कंटेनर ओपन करते हैं तो आपको 500 मेडल मिलते हैं एक कंटेनर पे, अप टू मिलता है, अप टू 500। अब वो 200 भी हो सकता है, 250 भी हो सकता है, 300 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो अगर हम ऑन एवरेज 200 भी लेके चलते हैं और आप 10 एयरक्राफ्ट को भी ओपन कर लिए तो 2000 पॉइंट्स या 2000 मेडल्स आपको वहाँ से मिल गए। तो इस तरीके से आप यहाँ पर एयरक्राफ्ट, विंगमैन और डिवाइस को अपग्रेड भी कर पाएंगे, क्योंकि आप कंटेनर जो ओपन करेंगे, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे कंटेनर है, जब आप कंटेनर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देता है कि आपको 50 to 60 modules ऐसे मिलेंगे जो सारे विंगमैन पर काम करेंगे, और ये जो ग्रीन वाले हैं ये कुछ स्पेसिफिक के मिलेंगे, रैंडमली हैं, तो ये जिस भी डिवाइस का मिलेगा उसी पे आप केवल यूज़ कर पाएंगे। लेकिन जो ये रेड वाला है ये सारे डिवाइस पे, ऐसे ही विंगमैन पे, ऐसे ही एयरक्राफ्ट पे यूज़ होता है। इतने गोल्ड कॉइन मिलेंगे और आपको ये देखिए गारंटीड प्राइस मिला है, मतलब ये तो मिलना ही मिलना है। स्मॉल चांस ऑफ 1 into 1, मतलब एक बहुत कम चांस है कि आपको 1945 का कार्ड्स मिल सकता है जिससे आप equipment को पा सकते हैं। ठीक है, वहीं 120 में भी है कि इतने इतने आपको मिलने हैं कंटेनर विंगमैन का जो है। ठीक है, और यहाँ पर जो गोल्ड कंटेनर है जो एयरक्राफ्ट से रिलेटेड है उसके बारे में भी लिखा हुआ है। अब यहाँ पे दो तरीके के चेस्ट होते हैं, एक होता है नॉर्मल चेस्ट, एक होता है rate up chest. Normal chest में आपको नॉर्मल मिल जाएगा, कुछ भी मिल जाएगा, लेकिन रेट अप चेस्ट जो है उसमें जो एयरक्राफ्ट ऊपर आपके बना हुआ है, जैसे ये एयरक्राफ्ट बना हुआ है दो, इन दोनों में से किसी एक का आपको मिलेगा मॉड्यूल, तो जिसका आप यूज़ कर पाएंगे अपग्रेड करने में। ठीक है, इसी तरह विंगमैन का बना हुआ है और इसी तरह डिवाइस का बना हुआ है। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि अगर आपको नॉर्मल चेस्ट चाहिए रैंडमली तो उसको आप लीजिएगा, और अगर आपको रेट अप चेस्ट चाहिए तो आप उसको भी ले सकते हैं। ठीक है, मॉड्यूल्स यहाँ से भी मिलते हैं। अगर आपके पास 12,000 1,20,000 हो चुके हैं, 12 लाख के अगर आपके पास पॉइंट्स हैं, गोल्ड कॉइन्स हैं, तो आप उसके बिहाफ पर 1000 मॉड्यूल्स पा सकते हैं एयरक्राफ्ट के, 2000 मॉड्यूल्स पा सकते हैं विंगमैन के, और 4000 मॉड्यूल्स पा सकते हैं डिवाइस के। ठीक है, ये ट्रक है जिसमें ऑफर्स हैं, जिससे आप वीआईपी पास को पा सकते हैं, ठीक है। इसको जेम्स की मदद से आप बैटलशिप में जो वहाँ पे इग्नॉट होता है उसमें आपके लिए ये सब चीज़ें अवेलेबल हैं 750 पे जेम्स में, ठीक है। अगर आप परचेज़ करते हैं तो उससे आपको क्या मिलेगा, अगर आप परचेजिंग करेंगे यहाँ से ऑफर में जाकर तो वहाँ से आपको क्या मिलेगा, वीआईपी पास मिलेगा। वीआईपी पास बेसिकली इसी पे डिपेंड करता है कि आपका वीआईपी पास लेवल 0 है, लेवल 1 है, लेवल 2 है, लेवल 3 है। जितना आप परचेजिंग करेंगे वैसे वैसे आपका वीआईपी पास जो है वो बढ़ता जाता है, जिससे आपकी जो बेनिफिट्स हैं गेम को खेलने के वो बढ़ जाते हैं, ठीक है। अब जैसे एक क्वेश्चन ये भी आया था कि अगर डिवीज़न कोई बनाता है, ठीक है, तो उसको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, ठीक है। डिवीज़न बेसिकली किस लिए बनाया जाता है कि यहाँ पर आपको कोअप पॉइंट्स मिल जाएंगे, जेम्स मिल जाते हैं, रेंच मिल जाते हैं, कुछ गोल्ड कॉइन्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो इसका जो कोअप पॉइंट होता है उसका यूज़ आप करते हैं आप मॉड्यूल्स को परचेज करने में, ठीक है। जैसे यहाँ पर है, ये मेरा डिवीज़न है, इसमें इतने सारे लोग जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो जो बेसिक पर्पज़ है डिवीज़न बनाने का या डिवीज़न में ऐड होने का या अपने आप को ऐड करने का, वो यही है कि जैसे मैं आपको यहाँ पर शो करता हूँ, शॉप में जाते हैं तो जैसे मेरे पास 6682 कोअप पॉइंट्स हैं। इनकी मदद से मैं जो भी मॉड्यूल्स की मुझे ज़रूरत है वो डेली बेसिस पे अपग्रेड होते हैं, अपडेट होते हैं, तो उनको मैं यहाँ से ले सकता हूँ। अगर आपके पास 12,000 कोअप पॉइंट्स हैं, वहाँ पे चाहिए थे 12 लाख गोल्ड कॉइन और यहाँ पे सिर्फ चाहिए 12,000 कोअप पॉइंट्स, जिनकी मदद से आपको मॉड्यूल्स मिल सकते हैं अपने एयरक्राफ्ट, विंगमैन और डिवाइस को अपग्रेड करने के लिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए मॉड्यूल्स लेने के कौन कौन से मतलब तरीके हैं, वो ये है कि पहला तो डिवीज़न में आप प्ले करिए, डिवीज़न में प्ले करने से आपको वो पॉइंट को इकट्ठा करिए और वहाँ से मॉड्यूल्स को ले लीजिए, क्योंकि जो नॉर्मल खेलने वाले लोग हैं जो परचेजिंग नहीं कर रहे हैं उनको मॉड्यूल्स लेने में बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। दूसरी तरफ क्या है कि आप यहाँ पर वॉच ऐड रोज कर सकते हैं, जिनकी मदद से आपको मॉड्यूल्स मिल जाएंगे, ठीक है। तीसरा क्या है, तीसरा के लिए आपको सिंगल प्लेयर में आइए और यहाँ पे जो मिशंस हैं वहाँ के कार्ट में जाएंगे तो यहाँ से भी आपको डेली बेसिस पे पॉइंट्स की मदद से कुछ मॉड्यूल्स मिलते रहेंगे, ठीक है। यहाँ से जेम्स भी आपको मिलेगा, रेंच भी मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। अब अपग्रेड करने के लिए हमें मॉड्यूल्स चाहिए ही, जेम्स चाहिए ही, ठीक है। अब दूसरी बात क्या है कि एयरक्राफ्ट के पावर को कैसे बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो अपग्रेड कर सकते हैं, कस्टम गियर का यूज़ कर सकते हैं। आप तीसरी चीज़ में क्या कर सकते हैं, इसके इन्फो में जाइए, अपग्रेड इंजन पे जाइए, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली दिखा रहा है इंजन पावर वीक, ठीक है। तो यहाँ पर आप प्लस आइकॉन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, और यहाँ से आप ले लेंगे बैटरी पावर को, ठीक है। जितना भी आप जेम्स को यहाँ पे पे करना चाहें उतना जेम्स को स्पेंड करके यहाँ से बैटरी पावर को ले सकते हैं। और फिर रेंच की मदद से आपका जो इंजन है वो वीक से मॉडरेट हो जाएगा और मॉडरेट से हो जाएगा एडवांस्ड, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए 5 5 5 5 या 6 6 6 हैं, तो मतलब 24 टाइम्स हमें अपग्रेड करना पड़ेगा इसको। उसके लिए हमें चाहिए क्या, बैटरी पावर और रेंज, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ टायर 1 का अपना एयरक्राफ्ट। टायर 1 का मेरा ये एयरक्राफ्ट है, इसके इन्फो में गया और अपग्रेड इंजन में गया, तो यहाँ पर मेरा जो है वो मॉडरेट है। जैसे अभी मैंने शुरुआत में बताया था कि ये लोग मुझसे कह रहे थे कि उनका एयरक्राफ्ट जो है फुली अपग्रेडेड है, कस्टम गियर भी फुली अपग्रेडेड है। तो आपको इस बात पे ध्यान देनी है कि क्या आपका इंजन भी अपग्रेडेड है या नहीं, ठीक है। क्योंकि जो प्रो प्लेयर हैं वो अपने इंजन को भी एडवांस लेवल पे लेके जा चुके हैं, ठीक है। तो उससे क्या है कि उनका एयरक्राफ्ट पावर बढ़ी हुई है और जिसके कारण वो आपको बीट कर देते हैं, ठीक है। तो अब जैसे certificate भी कोई ले रखा है, यहाँ पे सारे certificate कंप्लीट हैं, स्पेशल training कोर्स है, तो इसमें बेसिकली इन चीज़ों की भी ज़रूरत होती है। तो आपको क्या है कि यहाँ पर स्पेशल training कोर्स भी करना पड़ेगा। तो बेसिकली क्या है कि आपको अपने एयरक्राफ्ट को ज़्यादा पावरफुल करने के लिए जो भी रिक्वायर्ड चीज़ें हैं वो करनी पड़ेंगी, तभी जाकर आपका जो एयरक्राफ्ट है, विंगमैन है और डिवाइस है, ये अपग्रेड होंगे फुली तरीके से, और तब आप अपने अपोनेंट पे भारी पड़ेंगे, तभी आप उसे बीट कर पाएंगे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को जब आप यूज़ करेंगे तभी आप इसको बेहतर तरीके से खेल पाएंगे और तभी आपको ये पता चलेगा कि आप अपने अपोनेंट को आसानी से बीट कर पा रहे हैं या <clears throat> आपको टाइम लग रहा है। जैसे यहाँ पे मैं शो कर देता हूँ, अगर मैं जीतूंगा तब भी शो कर दूंगा कि मैंने बेसिकली देखिए तुरंत मिल गया है, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं कि मैं बीट कर पाता हूँ या नहीं बीट कर पाता हूँ, या अपोनेंट मेरा मुझे बीट करता है। अब इसमें क्या है, एलिमिनेट मिशन है, लेकिन इसमें बेसिकली क्या देखना है कि कौन किसको कितनी ज़्यादा पॉइंट से बीट कर पाता है।
तो यहाँ पर मैं इसे बीट नहीं कर पाऊँगा, ठीक है, मैं इसे बीट नहीं कर पाऊँगा। क्यों नहीं कर पाया वो भी देख लेते हैं। उसके लिए बेसिकली मुझे क्या है, उसके एयरक्राफ्ट पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। अब जैसे उसका ये एयरक्राफ्ट है, अब मैं उसे बीट क्यों नहीं कर पाया, उसका कारण है इसके जो कस्टम गियर हैं, 3 कस्टम गियर ऐसे हैं जो गोल्ड लेवल पे अपग्रेडेड है, ठीक है, पहले एयरक्राफ्ट के। दूसरे एयरक्राफ्ट के क्या है, इसमें भी 2 कस्टम गियर ऐसे हैं जो गोल्ड लेवल में अपग्रेडेड है, ठीक है। मेरे में भी सिल्वर और ब्रॉन्ज ही है, ठीक है। यहाँ पर भी इसके देखिए 4 ऐसे हैं जो गोल्ड लेवल में अपग्रेडेड हैं और 3 ऐसे हैं जो ब्रॉन्ज और सिल्वर में है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप देख सकते हैं कि आपका जो अपोनेंट है वो आपको कैसे बीट किया और आप उसे बीट नहीं कर पाए, ठीक है। एक बार और देख लेते हैं। तो बेसिक सी चीज़ इसमें यही है कि आपको इस बात का ध्यान रखना है, आप उसके जो भी अपोनेंट, जब ये सिंगल प्लेयर में या मल्टीप्लेयर में खेलिए, <clears throat> multiplayer battle में ही अपोनेंट हमें मिलता है, तो इसमें जब भी आप खेलेंगे तो इसमें आप ये चीज़ देख सकते हैं कि आप बीट नहीं कर पाए या कर पाए तो क्यों कर पाए, ठीक है। अब देखिए उसके पॉइंट्स कितनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या पता चला, इससे ये पता चल रहा है कि उसका जो एयरक्राफ्ट है वो मेरे एयरक्राफ्ट से ज़्यादा पावरफुल है, तभी उसके पॉइंट देखिए रेड पॉइंट जो है ऊपर सबसे ऊपर दिख रहा है, शो कर रहा है, वहाँ से पता चल रहा है कि वो बहुत तेज़ी से उसके पॉइंट्स बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। और मेरे नहीं बढ़ पा रहे हैं, मेरे अभी हुए हैं 10.23 मिलियन और उसके हो गए 29.11 मिलियन, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इस चीज़ को देख सकते हैं कि आपका जो अपोनेंट है अगर उसके पॉइंट्स बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं तो जाहिर सी बात है उसका एयरक्राफ्ट ज़्यादा पावरफुल है, और अगर आपके पॉइंट्स तेज़ी से बढ़ रहे हैं तो आप वहीं समझ जाएंगे कि आपका, देखिए उसका जो पहला एयरक्राफ्ट है वो टायर 3 लेवल का है, ठीक है। दूसरा, तीसरा, चौथा तो कमज़ोर है, लेकिन उसका जो पहला एयरक्राफ्ट है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, जिसके कारण जब उसने बूस्ट यूज़ किया तो उसकी जो पॉइंट्स थे वो मेरे पॉइंट्स से बहुत ज़्यादा हो गए। तो इस तरीके से भी आप देख सकते हैं इस चीज़ को। I hope video आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसके आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। वीडियो को पूरा देखिए, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए thank you.